श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GANGA में। हिंदू पंचांग की ग्यारहवीं तिथि को एकादशी कहते हैं। ये तिथि माह में दो बार आती है, पूर्णिमा के बाद और अमावस्या के बाद। पूर्णिमा के बाद आने वाली एकादशी को कृष्ण पक्ष की एकादशी और अमावस्या के बाद आने वाली एकादशी को शुक्ल पक्ष की एकादशी कहते हैं। इन दोनों प्रकार की एकादशियों का भारतीय सनातन संप्रदाय में बहुत महत्व है। इस वीडियो में बात करेंगे सितंबर माह में एकादशी कब है तथा एकादशी की तिथि क्या रहेगी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। अश्विन मास में एकादशी उपवास का विशेष महत्व है। इस उपवास से मन और शरीर दोनों ही संतुलित रहते हैं। एकादशी के उपवास से गंभीर रोगों से रक्षा होती है। पाप नाश और पितरों की शांति के लिए अश्विन कृष्ण तिथि को इंदिरा एकादशी का विशेष महत्व है। इंदिरा एकादशी सितंबर माह में 13 सितंबर 2020 दिन रविवार को है। अश्विन कृष्ण तिथि का प्रारंभ होगा 13 सितंबर की सुबह चार बजकर तेरह मिनट पर और समापन होगा 14 सितंबर की सुबह तीन बजकर सोलह मिनट पर। अधिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को पद्मिनी एकादशी या कमला एकादशी के नाम से जाना जाता है। मलमास में अनेक पुण्य प्रदान करने वाली पद्मिनी एकादशी को ही कहा जाता है। इस व्रत का विधि पूर्वक पालन करने वाले व्यक्ति को विष्णु लोक की प्राप्ति होती है। पद्मिनी एकादशी सितंबर माह में 27 सितंबर 2020 दिन रविवार को है। अश्विन कृष्ण एकादशी तिथि का प्रारंभ होगा 26 सितंबर की शाम छह बजकर उनसठ मिनट पर और समापन होगा 27 सितंबर की शाम सात बजकर छियालीस मिनट पर। तो ये थी जानकारी सितंबर माह में पड़ने वाली एकादशी तिथियों की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।